ओम नमो भगवते वासुदेवाय। नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एकादशी व्रत के बारे में। जो भी भक्त एकादशी का व्रत करते हैं, उन सभी को इसकी महिमा के बारे में पता है, साथ ही सारे नियम और विधियाँ भी पता होंगी। बहुत सारे ऐसे भक्त हैं जो एकादशी का व्रत करना चाहते हैं, लेकिन उन्हें नियमों के बारे में नहीं पता है, विधियाँ क्या हैं, किन चीज़ों को सेवन भूल से भी नहीं करना चाहिए। ऐसे तमाम प्रकार की जानकारियाँ आज के इस वीडियो में मैं शेयर करने वाली हूँ, जैसे कि एकादशी का व्रत अभी आपको कब शुरू करना चाहिए, कब शुरू किया हुआ एकादशी आपको सबसे ज़्यादा प्रभाव देने वाला होता है, सर्वाधिक पुण्य को देने वाला होता है। एकादशी के व्रत में किन चीज़ों को नहीं खाना चाहिए या किस प्रकार से आपको अपने दिन को बिताना चाहिए, कब किस समय इस व्रत की शुरुआत हो जाती है, वह सभी चीज़ें आज के इस वीडियो में हम जानेंगे। आइए वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी स्वस्थ होंगे, सुरक्षित होंगे और आप सभी के उत्तम भविष्य की कामना करते हुए आज का ये वीडियो स्टार्ट करती हूँ। एकादशी व्रत की महत्ता बताते हुए भगवान श्री हरि ने स्वयं ही कहा है, जो भी पापी मनुष्य है अथवा तमाम प्रकार के दुख को भोगने वाला मनुष्य है अथवा जो अपनी शारीरिक पीड़ा से अत्यंत दुखी है, उन सभी को एकादशी का व्रत विशेषकर करना चाहिए। एकादशी का मनुष्य जो भी व्यक्ति करता है उस व्यक्ति का कल्याण होता है। जन्म जन्मांतर के पापों को नाश करने वाला और मृत्यु के उपरांत भी सभी प्रकार के सुखों के देने वाला माना जाता है एकादशी का व्रत। ब्रह्म हत्या, गौ हत्या या फिर माता पिता गुरु का अपमान करने वाले व्यक्ति की भी इस एक व्रत को करने मात्र से ही सभी प्रकार के पापों का निवारण होता है, सभी दोषों से मुक्ति मिलती है। ऐसे में एकादशी का व्रत करने के कुछ विशेष नियम भी हैं। सही प्रकार से किया गया व्रत अत्यधिक प्रभावशाली होता है। एकादशी का व्रत करने वाले प्रत्येक व्यक्ति को एक दिन पहले से ही नियम को धारण करना पड़ता है, यानी कि दसवीं के दिन से ही। दसवीं के दिन हमारे शास्त्रों में ऐसा वर्णित किया गया है, जो भी मनुष्य एकादशी का व्रत पालन करना चाहता है उसे दसवीं तिथि को ही प्रातः काल स्नान आदि करके निवृत्त हो जाना चाहिए। दसवीं के दिन सुबह मनुष्य ब्रश कर सकता है, दातुन कर सकता है, लेकिन तेल नहीं लगाना चाहिए। बिना तेल लगाए स्नान करना चाहिए और इसके बाद भगवान विष्णु की नहा धोकर की पूजा करनी चाहिए। भगवान विष्णु को जल अर्पण करना चाहिए। भगवान विष्णु को दुग्ध से स्नान कराना चाहिए, पंचामृत से स्नान कराना चाहिए।
ekadashi का पालन करने वाले प्रत्येक व्यक्ति को केवल दो ही समय भोजन करना चाहिए दसवीं के दिन। संध्याकालीन के बाद अन्न का ग्रहण नहीं करना चाहिए। शास्त्रों में इस बात को लेकर के अनेक प्रकार की बातें बताई गई हैं। दसवीं के दिन से ही उसे मांस, मदिरा, लहसुन, प्याज, नमक, दाल, फलियाँ और जो जड़ युक्त सब्ज़ियाँ होती हैं उन्हें खाने से बचना चाहिए। इसके अलावा जो भी मादक पेय पदार्थ होते हैं उन्हें भी सेवन नहीं करना चाहिए। किसी दूसरे के यहाँ का अन्न, जल, इन्हें भी ग्रहण नहीं करना चाहिए। माना जाता है जो भी व्यक्ति दूसरे या पर पुरुष, पर स्त्री, पर नारी का ध्यान करता है, अनेक प्रकार के वह ekadashi के नियमों का पालन भी करता है, फिर भी उसका ekadashi का व्रत खंडित हो जाता है। ekadashi का व्रत करने वाले प्रत्येक व्यक्ति को इस बात का भी ध्यान रखना चाहिए कि उसका ध्यान बार-बार खाने की ओर ना जाए या अत्यधिक आनंद लेने के उद्देश्य से भी उनका ध्यान इधर-उधर नहीं भटकना चाहिए। भगवान श्री हरि के चरणों का बार-बार स्मरण करना, भगवान श्री हरि के नामों का जाप करना, कीर्तन करना व्यक्ति को अनेकानेक फल की प्राप्ति कराता है। दसवीं के दिन संध्याकालीन के समय व्यक्ति को नहा धो करके या फिर कुलक करके मंदिर जाना चाहिए। भगवान श्री हरि के समक्ष एक मुट्ठी पुष्प अर्पण करना चाहिए, उनसे प्रार्थना करनी चाहिए, कल मैं आपका व्रत करने जा रही हूँ, इस व्रत को निर्विघ्न पूरा करने में आप हमारी सहायता करें। यह कहते हुए आपको पुष्प भगवान श्री हरि के चरणों में छोड़ देना चाहिए। यदि आसपास देवालय या मंदिर ना हो तब घर के मंदिर में यही कार्य करना चाहिए। ekadashi वाले दिन प्रातःकाल ब्रह्म मुहूर्त में उठकर स्नान, नित्य क्रिया वगैरह से निवृत्त होने के बाद भगवान श्री हरि के पंचोपचार विधि के द्वारा पूजन अर्चना करनी चाहिए। शंख से जल अर्पण करना चाहिए, शंख से दूध अर्पण करना चाहिए। इसके अलावा धूप, दीप, नैवेद्य, गंध, इन चीजों को भगवान श्री हरि को समर्पित करना चाहिए। इसके पश्चात भगवान श्री हरि के नामों का जाप करना, भगवान श्री हरि के नामों की ध्वनि को श्रवण करना महान से महान पाप जो होते हैं उनसे भी मुक्त कराते हैं। अधर्मी दुरात्मा व्यक्तियों का संसर्ग आपके द्वारा की गई पूजा पाठ और फल को नष्ट करने वाली होती है। अतः इन दिनों में ऐसे लोगों का संसर्ग नहीं करना चाहिए। किसी भी प्रकार से ऐसा कोई भी कार्य जो संपूर्ण आपकी पूजा पाठ को नाश करने वाली हो, वैसे कार्यों में लिप्त भी नहीं रहना चाहिए। दैनिक दिनचर्या का पालन करते हुए ब्रह्मचर्य का पालन करें, भूमि पर शयन करें। ये सभी चीज़ें ekadashi के नियम को पूर्ण करती हैं। बात आती है अब द्वादशी, यानी कि जिस दिन पारण किया जाता है।
पारण की विधियाँ जो होती हैं वह बिल्कुल दसवीं दिन की तरह होती हैं, यानी कि एकादशी से पूर्व एक दिन पहले आपने जिन नियमों का पालन किया था वही नियम द्वादशी के दिन भी निभाई जाती हैं। एकादशी का नियम पालन करने वाले व्यक्ति को धार्मिक अनुकूलता का ध्यान रखना चाहिए। मान्यता है यदि व्यक्ति इन नियमों का आचरण करता है या फिर इन नियमों को अपनाता है तो राजा के समान जीवन को प्राप्त करता है। आने वाले कई जन्मों तक राजा के सम्मान उसे सम्मान की प्राप्ति होती है। दोस्तों, मुझे उम्मीद है आज की ये जानकारी आप सभी को बहुत अधिक पसंद आई होंगी। जानकारी थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगती हो तो वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। अगले वीडियो में नई जानकारी के साथ हम फिर से मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों।